हेलो एंड welcome. इस वीडियो में आप सीखेंगे एक अमेजिंग ट्रिक। देखो, आपके पास इस तरह से क्वेश्चंस कभी आया होगा कि अगर sinθ 0 है तो थीटा की वैल्यू क्या है, या फिर sinθ अगर 1 है तो थीटा की वैल्यू क्या है, या फिर sinθ अगर - 1 है तो थीटा की वैल्यू क्या है। ऐसे ही कॉस में कि cosθ 0 है या 1 है या - 1 है तो थीटा की वैल्यू हमें बतानी है। अब वैसे आप जानते हैं कि इसके इनफाइनाइट आंसर्स हो सकते हैं, लेकिन हम एक इंटरवल ले लेते हैं और इंटरवल है 0 से लेके 360 डिग्री। तो 0 से लेके 360 डिग्री तक की हमें वैल्यूज़ बतानी है। अगर हम रेडियन की बात करें तो 0 रेडियन, 0 रेडियन से लेके एंड 2 पाई रेडियन के बीच में। लेकिन अगर आप चाहें तो और भी वैल्यूज़ फाइंड कर सकते हैं जब आप ये ट्रिक सीख जाएंगे। तो ये क्या है देखिए। तो ये समझने के लिए आपको थोड़ी सी बेसिक मैथ्स आनी चाहिए। तो I am sure आप इस चीज़ से फेमिलियर होंगे कि हमारे पास जब एक ग्राफ होता है इस तरह से, या ये प्लेन हमारे पास है और यहाँ पे कोई पार्टिकल या कोई चीज़ ऐसी घूम रही है ऐसे में, और इस तरह से हम एंगल्स जब लेते हैं तो ये 0 डिग्री होता है, ये 90 डिग्री है, यानी जब यहाँ से यहाँ पे चला जाए तो 90 डिग्री वो मूव कर चुका है। ये 180 डिग्री है, ये 270 डिग्री है और ये 360 डिग्री है, ठीक है ना। तो जिनको हम ये क्वाड्रेंट्स कहते हैं और ये सब, I am sure आपने, आपको पता होगा ये सब। अगर आप रेडियन की बात करें तो ये 0 रेडियन होता है, ये पाई बाई टू रेडियन है, ये पाई रेडियन है, ये है 3 पाई बाई टू और ये फिर से घूम के 2 पाई आ जाता है। अगर आप और आगे जाना चाहें तो ये 360 डिग्री है, ये 450 है, ये फिर 540 हो जाएगा, ऐसे ही चलता जाता है। लेकिन फिलहाल हम इसमें लेंगे 0 से लेके 360 तक, ठीक है। और ज़्यादातर आपके पास यही पूछा जाता है कि 0 से 360 में बताओ। अब यहाँ पर इस वीडियो का मेन पार्ट शुरू होता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक UNIT CIRCLE ड्रॉ करेंगे। इसे UNIT CIRCLE क्यों कहते हैं? Because इसका रेडियस 1 यूनिट है, यानी यहाँ से यहाँ तक ये ओरिजिन है, यहाँ से यहाँ तक 1 यूनिट, यहाँ से यहाँ तक ये 1 यूनिट, यानी इसका रेडियस 1 है, ओके। और अब हमें इन पॉइंट्स के, यानी इसके, इसके, इसके और इसके कोऑर्डिनेट्स लिखने हैं। तो I am sure coordinate geometry में आपको पता होगा कि कोऑर्डिनेट्स कैसे लिखते हैं। ये होता है एक्स एक्सिस और ये होता है वाई एक्सिस, आपने 9th class में पढ़ा होगा। अगर हम इसके कोऑर्डिनेट्स लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे हम? तो यहाँ पर इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे, तो इसके लिए हम देखते हैं कि x कितना है और y कितना है। तो यहाँ पे जो x coordinate है ये है 1 और जो y coordinate है वो 0 होगा। अगर मैं इस पॉइंट की बात करूं, यहाँ पर x coordinate है 0 एंड y coordinate यहाँ पर क्या है, 1 है, क्योंकि ये डिस्टेंस 1 यूनिट है। अगर मैं इस पॉइंट की बात करूं तो यहाँ पर जो x coordinate है, because ये नेगेटिव x वाली साइड है, तो x coordinate इसका - 1 है, y coordinate इसका 0 है।
और इस पॉइंट पे x कोऑर्डिनेट 0 है और y कोऑर्डिनेट -1 है, क्योंकि माइनस वाई वाली ये साइड है। तो इस तरह से हमने इनके कोऑर्डिनेट्स लिख दिए हैं। अब जैसे कि मैंने आपको कहा कि ये होता है x कोऑर्डिनेट और ये होता है y कोऑर्डिनेट। जो x कोऑर्डिनेट होता है ये cosθ होता है और y कोऑर्डिनेट होता है sinθ। अब ये क्यों है ये समझिए। सपोज दैट कोई पार्टिकल मूव कर रहा है और वो अभी यहां पर है, ये उसका एक जनरल पॉइंट है और ये है एक्स वाई। तो और यहां से यानी ओरिजिन से इसकी डिस्टेंस 1 यूनिट है। अब जो एक्स वाई है ये आप जानते हैं कि अगर हम इस तरह से देखें इसको तो ये एक्स होता है और ये वाई होता है। तो अगर ये एक्स है तो ये एक्स हो गया और ये वाई है तो ये वाई हो गया, ठीक है ना। आई मीन ये वाई है तो ये वाई हो गया। एंड I am sure आपको पता होगा इस तरह से हम कोऑर्डिनेट्स लिखते हैं। ये यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये एक्स हो गया और ये वाई हो गया, तो ये कोऑर्डिनेट हो गया। और ये एंगल यहाँ पर थीटा है, तो वो थीटा एंगल मूव किया है उसने। अब अगर हम यहाँ पर लिखेंगे cosθ, तो cosθ होता है, देखो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूस, यानी बेस x है और हाइपोटेन्यूस 1 है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे हमें मिल जाएगा x is equal to cosθ। और अगर हम sinθ यहाँ पर लिखें तो sinθ होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूस, तो ये हो जाएगा y अपॉन 1, और फिर से हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो y आ जाएगा sinθ। इसीलिए दैट्स वाई जो x कोऑर्डिनेट है वो हम लेते हैं cosθ और y कोऑर्डिनेट हम लेते हैं sinθ। तो यहाँ पर जो भी ये x है ये y है, ये x है ये y है, है ना, इस तरह से हम लिखते हैं कोऑर्डिनेट्स, पहले x आता है फिर y आता है, ये x से y है और ये x से ये y है। और बस अब आप आराम से इन सभी के आंसर्स दे सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अगर sinθ 0 है तो थीटा क्या होगा। तो देखो, और हमारे पास जो एंगल्स है वो इसके बीच में है, ठीक है। तो अगर sinθ 0 है तो थीटा क्या होगा? तो यहां पर आप देखो कि y, देखो sinθ y है ना, y कहां कहां 0 है, तो y यहां 0 है और y यहां 0 है, तो यानी sinθ इसमें 0 होगा और इसमें 0 होगा। तो यहां पर ये जो एंगल है ये क्या है, ये आप देख सकते हैं ना, ये है 0 डिग्री और यहां पर एंगल क्या है, ये 180 डिग्री है। फिर से यहां पर ये वापस चला जाएगा तो ये 360 डिग्री हो जाएगा, यानी यहां पर ये, ये 0 डिग्री भी है और ये 360 डिग्री भी है। तो थीटा जो होगा वो 0 डिग्री, 180 डिग्री एंड 360 डिग्री। तो अगर sinθ 0 है तो थीटा की वैल्यू ये होती है डिग्रीज में। रेडियन की अगर मैं बात करूं तो रेडियन में ये हो जाएगा 0 रेडियन, ये पाई है और ये है 2 पाई।
समझ गए? अब कॉस की बात करते हैं। अगर cosθ 0 है, cosθ 0 है तो थीटा क्या होगा? तो cosθ होता है x, है ना, कॉस है x एक्सिस। तो अब आपको देखना है कि x कहाँ कहाँ पर 0 है। तो x एक इधर 0 है और एक यहाँ पर 0 है। तो आपको ये एंगल लिखना है और ये एंगल लिखना है। ये एंगल क्या है? तो ये एंगल है 90 डिग्री और 270 डिग्री। अगर हम बात करें रेडियन की, तो रेडियन में क्या है? ये है पाई बाई टू और ये है थ्री पाई बाई टू। तो अगर आपके पास क्वेश्चन आता है कि अगर cosθ 0 है तो थीटा बताओ, तो आप आराम से बता सकते हैं कि थीटा तो 90 डिग्री एंड 270 डिग्री है। क्यों? क्योंकि इन दोनों पे x 0 होता है। तो कितना सिंपल है ना ये सब। अब यहाँ पर, अब आप मेरे साथ साथ सॉल्व करना, ठीक है। sinθ है 1, तो थीटा क्या होगा? तो अब हमें देखना है कि y कहाँ पर 1 है। तो y 1 है यहाँ पर, ओके, ओनली यहीं पर है। तो यानी ये हो जाएगा 90 डिग्री। अगर हम रेडियन की बात करें तो ये हो जाएगा पाई बाई टू रेडियन। इसके अलावा कहीं भी जो है ये y 1 नहीं है। तो यानी 0 से लेके 360 के बीच में साइन केवल एक बार 1 होता है। ओके, और अगर हम लें, अच्छा एक बात ध्यान रखना, अगर आपको 360 से आगे जाना है तो आप जा सकते हैं। ये 90 डिग्री है, आप वापस घूम के यहीं पे आ, पर आपको यहीं पे आना पड़ेगा। तो 90 डिग्री में 360 का और आप प्लस कर देंगे तो ये 450 डिग्री हो जाएगा। तो आंसर इसका 450 डिग्री भी है, करेक्ट। ओके, ये अलग बात है कि हमको 0 से लेके 360 के बीच में ही फाइंड करना है, लेकिन आप कितनी बारी भी घूम के यहाँ पर आ सकते हैं। Two pi two pi two pi add करते जाना, यानी 360 डिग्री 360 डिग्री इनमें ऐड करते जाना। अब है cosθ अगर 1 है, ठीक है, तो यानी ये हो गया है cosθ 1, तो थीटा क्या होगा? तो अब देखो x कहाँ पर 1 है, तो x जो है, x यहाँ 1 है और कहीं 1 नहीं है, तो यानी जो थीटा है ये है 0 डिग्री एंड 360 डिग्री। रेडियन की बात करें तो 0 रेडियन एंड 2 पाई रेडियन। तो यहाँ पर कॉस 1 होता है, ठीक है ना, यानी cos 0 degree 1, cos 360 degree 1 होता है। तो ये हो गया है। अब sinθ अगर - 1 है तो क्या होगा? तो sinθ है - 1, तो यहाँ पर अब देखो साइन जैसे मैंने कहा y होता है, y कहाँ पर - 1 है, यहाँ - 1 है, तो और ये एंगल क्या है 270 डिग्री, तो इसका आंसर है 270 डिग्री। और साथ में रेडियन में लिखना है तो 3 पाई बाई टू, फाइन। और फाइनली हमारे पास है कि cosθ अगर - 1 है तो क्या होगा, तो यहाँ पर अगर cosθ माइनस वन है तो थीटा की वैल्यू क्या होगी, ये आपका होमवर्क है। तो अभी तक अगर आपने वीडियो अच्छे से देखा है तो I am sure आप इसका आंसर आराम से दे पाएंगे। वेल, तो ये था इस वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा, यूजफुल लगा होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.